कमर्शियल फिल्मों में पुलिस को एज ए सुपर कॉप दिखाने वाले डायरेक्टर रोहित शेट्टी की अमेजॉन प्राइम वीडियो पे एक वेब सीरीज आई है जिसका नाम है Indian Police Force. इसके लीड रोल में आपको नजर में आएंगे सिद्धार्थ मल्होत्रा, शिल्पा शेट्टी और विवेक ओबरॉय। और क्या इस वेब सीरीज में आपको रोहित शेट्टी वाला जो मसाला है वो आपको एक्शन से भरपूर देखने को मिलता है या नहीं, ये जानने के लिए आप ये वीडियो शुरुआत से लेके अंत तक पूरा देखिएगा। पहले इस सीरीज की कहानी के बारे में बात कर लेते हैं तो दिल्ली में एक ही समय पे छह बम ब्लास्ट होते हैं। कुछ समय के बाद वही बम धमाके जयपुर में होते हैं। अब पुलिस को यह पता लगाना है कि इस बम धमाके के पीछे किस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का हाथ है, तो क्या वो अपने मिशन में कामयाब हो पाती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी सीरीज देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों मैं आपसे ऑनेस्टली कहना चाहूंगा कि इस सीरीज की जो कहानी है, कॉन्सेप्ट है, वो इतना पुराना है, इतना बेसिक है कि आज के समय में वो कहानी हमें बहुत ही ज़्यादा बोरिंग लगती है। ऐसी कहानी 15-20 साल पहले चला करती थी और आपने वही कहानी को आज के समय में प्रेजेंट कर रहे हो। कहानी में कुछ भी नयापन नहीं है, कुछ भी नहीं। इसके सारे एपिसोड एक दूसरे की कॉपी और रिपीट लग रहे थे। मतलब कहानी में कुछ नयापन नहीं, डायरेक्शन में कुछ नयापन नहीं, स्क्रीन प्ले आपको एंगेजिंग नहीं लगता, कुछ भी नहीं। मतलब इसकी कहानी अगर आप देखोगे ना, सब कुछ रिपीटेटिव मोड पे चलता है। पहले दिल्ली में धमाके होते हैं, तीन एपिसोड के बाद जयपुर में होते हैं, तीन एपिसोड के बाद गोवा में चलते हैं। अरे क्या चल रहा था यार पूरी सीरीज में, एक ही चीज को बार बार करके दिखा रहे थे। डायरेक्शन की बात करें तो ऑनेस्टली बता रहा हूँ, रोहित शेट्टी को लगता है कलर बहुत ज्यादा पसंद आ गए हैं। हर एक एपिसोड में सेचुरेशन इतना हाई कर दिया है कि ग्रीन पूरा ग्रीन लग रहा है, लाल कलर पूरा ब्राइट लग रहा है, मतलब आंखों में चुभ रहे थे वो कलर। और एंडिंग के एपिसोड, लास्ट का एपिसोड अगर आप देखोगे ना, मतलब आपको जॉन्डिस हो जाएगा। पूरा का पूरा एपिसोड पीला करके रख दिया है और समझ में नहीं आता ये किस प्रकार का डायरेक्शन कर रहे हैं। सर्कस मूवी में भी इतना ब्राइट कलर कर दिया था, अभी Indian Police Force में इतना ब्राइट कलर सच में आंखों में चुभ रहे थे। और इस सीरीज में इतने इलॉजिकल मोमेंट्स है कि आपको हंसी आ जाएगी। मैं आपको एक मोमेंट बताता हूँ। जब पुलिस वालों को पता चलता है कि भाई टेररिस्ट इस जगह पे छुपे हुए हैं, तब वो वहां पे जाते हैं और वो कमरा बंद होता है। तो विवेक ओबरॉय अपने पुलिस वाले आदमी को कहता है कि भाई दरवाजे के सामने खड़े हो जाओ। तो वो पुलिस वाला अपनी गन को पीछे रख देता है और दरवाजे के सामने खड़ा रहता है। और जो टेररिस्ट लोग हैं वो दरवाजे के अंदर से ही पुलिस वालों को उड़ा दे रहे हैं। अरे भाई, पुलिस वालों को दरवाजे के सामने रखने की क्या जरूरत थी, वो तो कुछ दिमाग लगाते। कुछ नहीं है सीरीज में, सीरीज देखने लायक नहीं लग रही थी। इवन सीरीज में कुछ भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था। सभी का परफॉर्मेंस एकदम एवरेज से बिलो एवरेज लग रहा था। सिद्धार्थ मल्होत्रा, विवेक ओबरॉय, शिल्पा शेट्टी सभी फोर्सफुल एक्टिंग कर रहे थे। किसी का भी परफॉर्मेंस आपको याद रह सके ऐसा आपको लगता ही नहीं है। बैकग्राउंड म्यूजिक भी किसी पे भी सूट नहीं हो रहा था। तो मेरे हिसाब से ये एक बहुत ही बोरिंग और रिपीटेटिव टाइप की सीरीज है जिसको ना देखे तभी बेहतर है। फिर भी अगर आप रोहित शेट्टी के फैन हो, अगर इसको देखना चाहते हो तो ये सीरीज आपको अमेजॉन प्राइम वीडियो पे हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी। इस सीरीज के टोटल सात एपिसोड है और हर एक एपिसोड की लेंथ 45 मिनट से लेकर 50 मिनट तक है, जो बहुत ही लंबे लगते हैं। और अभी तो इसका सीजन टू भी आने वाला है, पता नहीं वो लोग कैसे देख पाएंगे। मैं इस सीरीज को दूंगा One out of ten stars. आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।